ओम परमात्मनेयनम हे मेरे प्रियवंदूं जैसा कि आप सभी लोगों ने टाइटल में पढ़ ही लिया होगा कि आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि क्या ब्रह्मचर ये तंसे अधिक मन पर आधारित है इसी भी से पर ये आज का हम लोगों का चर्चा होने वाला है हमें लगता है कि जहां तक लोगों का ब्रह्मचर एक खंडित हो रहा है महत्वपूर्ण कारणों में से एक कारण ये भी है बहुत पूर्ण कारणों में से, क्योंकि हम लोग तंसे ब्रह्मचर्य पालन करने की समझ लीजिये की कोशिश कर रहे हैं, और ब्रह्मचर्य मन से है, मन पर अधिक आधारित है, तंसे भी रोकने की आवशक्ता है, परंतु मन जो है, अधिक वहाँ पर हम लोगों का सलगन है, ये समझने का प्रयाज करिए, अगर हम लोग तंसे ये चाहें कि हमें ऐसे जगह पर नहीं जाना है, जहां गंदे दृश्य दिख रहे हैं, परंतु हम उसी जगह पर बैठे बैठे मन से उस गंदे दृश्य को देख सकते हैं, इसलिए मन पर बहुत अधिक आधारित है, मेर बलवान का मतलब ये है, कि मन तो बहुत बलवान है, परंतु इसलिए कहा गया है कि इंद्रिय जो है, बहुत बलवान है, बहुत बलवान है, बड़े-बड़े रिशी मुनियों को खीच लेती है, मेरे प्रियबंदू, उसी छेत्र में हम लोग तो बहुत छोटे लोग हैं, परंतु अगर आपको मन को मजबूत करना है अर्थात अपने वस में करना है ध्यान एक मात्र ध्यान योग आसन प्राणायाम ध्यान अगर आप ये कर रहे हैं तो निश्चित ही मन को अपने कंट्रोल में ले सकेंगे काबू में ले सकेंगे और मन से अपने मुताबिक कारे अन्यथा बिल्कुल नहीं मन के अनुसार आप लोग चलने लगेंगे और जो मन के अनुसार चलने लगेगा वो निश्चित ही घम मचरे का पालन नहीं कर सकता खुली तोर पर हम बता रहें नहीं कर सकता मन कर रहा है आज ये खाएं तो वो खाएं ये खाएं तो ये खाएं यह नयम हमने एक निएंड मन कीया कि ये करें वो नहीं मात्ium नियम अनुज्सासन से चलिये Kyoda प्रभु के चिंतन में लगाए रखिए वेत पुरान सास्त्र का अध्यन करें। जिसे आपके मन में सकारात्मक्ता बनी रहे और आपका दिमाग जो है उच्च गुडवक्ता के साथ विक्सित हो और आप निश्चित ही एक महान ज्यानवान बन सकते हैं। पून है तो हम कभी भी किताब को हाथ न लगाते हैं। दस बारह तक उनको पता नहीं था ध्यान के लिशे में तो लगता है। उसके बाद वो जो हुआ सिस्टम हो बोलने कि मैं कभी किताब को हाथ नहीं लगाता। इसका आर्थ आप जानते हैं। ऐसे ही हाथ से बस टच करते ही स्वामी विवेकाननद जी मोटे से मोटे किताब को अपने अंदर ट्रांसफर। वो मेमोरी बिकसित होगे। ब्रहमचर 12 साल ब्रहमचर इपालन किये थी। स्वामी विवेकाननद जी ुतना ही हम लोगों को टरने की आवशक्ता। उतना ही नहीं मेरे प्रियबंधू, उससे भी अधिक आपको करने की आउशक्ता है, करिए अपने देश के लिए करिए, सर्व प्रत्थम देश के लिए करिए, उसके बाद समाज के लिए करिए, फिर जाकर मेरे प्रियबंधू परिवार के लिए, फिर अपने लिए, ये उल् खा सके हम कैसे पी सके है अपने परिवार में भी मैं देखता हूँ कि कादेश से अच्छे से लोग नहीं दे पा रहे हैं क्यों कि सिर्फ अपने तक राच्छ सी पना खासी मुझा पने तक उतabout implemented का धनी होना है बिलकुल सुद्ध सात्विक भोजन के साथ नियम के साथ चलिए योग आसन प्राणायाम करिए निश्चित ही आप एक महान विक्तित्तु के धनी बन सकते हैं एक महान मेरे प्रियबंधु ज्यानी बन सकते हैं और ब्रह्मचारी तो निश्चित ही बनेंगे ही क्योंकि ब्रह्मचरे में ये सब कुछ की अवशक्ता होगी सब कुछ की अवशक्ता होगी ब्रह्मचरे अर्थात सभी जगह से जहां जहां आपकी आशक्ती है अर्थात ये मेरा वो मेरा ये यहां ये सब कुछ हटा के आपको परमात्मा में लगा देना होगा, तब जाकर आपको भ्रहम्मचरे का वो लाभ मिलेगा, कहने क्या हो शकता नहीं है, और कह भी नहीं पाहेँंगे, सबसे बड़ी बात है कोई नहीं कह सकता, वो सब अनुभूति की बाते हैं वो सब सिर्फ और सिर्फ महसूस की जा सकते हैं कहीं भी नहीं जा सकती ये समझने का प्रयास करिए वो परमपिता परमात्मा का आनंध है मेरे प्रियवन्धों इसलिए ब्रह्मचरे का पालन करते हुए आप ये महत्वपूर जानकारी आज जो प्राप्त करने हैं कि हमें तन से अधिक मन पर काम करने किया हो सकता है, मन को सुद्ध सात्विक बनाने किया हो सकता है, निंदा, चुगली, बुराई, गाली, गलोज, इन सब से जितना दूर हो सकें मेरे प्रीबंधूओं उतना दूर क्यों कि ये निगेटिव सब्द आपको निगेटिव कारे करने पर मजबूर कर देंगी, और जब निगेटिव कारे आपसे होंगे, तो निगेटिव परिणाम आएंगे, और जब निगेटिव परिणाम आएंगे, तो दुख ही दुख उत्पन होगा, मेरे दुख ही दुख उत्पन्द होगा, उसी दुख को हमारे सास्त्रों में नर्क के समान बताया गया है, वो नर्क भोगी व्यक्ति वैसे ही हो जाएंगे, ये समझने का प्रियास करिए, इसलिए सत्यमार्ग का चैन करते हुए धर्मा अचरण से घ्रमचरे का पालन करिए और नियम अतियावस्चक है नियम का पालन करिए लाभ ही लाभ होंगे और इन नब्बे परसेंट संसारियों से मैं निश्चित ही अधने दावा से बता सकता हूँ मेरे प्रिवंदु दावा के साथ बता सकता हूँ व्यक्ति कितना भी गिरा हुआ हो परंपिता परमात्मा ये समझने का प्रयाज करिए कि हमारे अंदर विराजमान होकर बोलें आप से तो यही बोलें कि व्यक्ति कितना भी गिर चुका हो मेरे प्रियबंदु एक रुपे उनके पास ना हो खाने के लाल पड़े हो अगर वो विक्ति ब्रह्मचरे का पालन करना शुरू किया वो सम्राट बन सकता है यह अपने सास्त्र कहते हैं परंपिता परमात्मा की वाड़ी वेदों की वाड़ी है बिलकुल मेरे प्रियबंदु एक रुपए ना हो और वो ब्रह्मचरे का पालन करे वो यह वो नहीं दिख विजई सम्राट मेरे प्रियबंदु ओं संसार में दूसरा कोई नहीं वो तागत वो भल्वान वो ज्ञानवान मेरे प्रियबंदु ओं परंतु यह ब्रह्मचरे पालन करने के लिए जो लाभ हम लोग सुनते हैं उससे हम लोग आकरशित होते हैं इससे आकरसित होने की आवसक्ता नहीं है ये बहुत दूर की कौड़ी है ये पास की नहीं है ये आज ब्रह्मचरे पालन की है और कल मिल जाए आपको तो वो कौड़ी नहीं है निरंतर दिर्ग काल तक ब्रह्मचरे का पालन ये प्राप्त करने के लिए कम से कम 15-20 साल ब्रह्मचरे क पालंग तब उसके बाद आप देखेंगे कि क्या हैं आप और दुनिया में क्या करके जा सकते हैं आप और वैसे तो एक ही साल में आपके अंदर इतना बदला होगा कि आप समझ जाएंगे कि हमें ब्रहमचरे पालंग करना है यह समझने का प्रयास करिए एक साल में और एक साल अगर ना कर सके तो छे महीने शुरुवात करके देखिए छे महीने में भी आप गजब की अपने अंदर बदलाओ देखेंगे तो मेरे प्रियबंदू यही सब चर्चाएं थी जो हमें आप से साजा करने का समय मिला और हमने आज बीडियों यहां पर बना दिया हम अपने घर से लगबख पांच किलो मीटर दूर होंगे मेरे प्रियबंदू आए थे कहीं बेवस्था पे कुछ कार्य था तो फिर यहीं पर बैठकर आप लोगों के लिए एक बीडियों का निर्मार किया जाए क्योंकि बीडियों बन नहीं पा रहे हैं कुछ दिनों से बीडियों बन नहीं पा रहे हैं तो बीडियों तो आएंगे मेरे प्रियबंदू और आप लोगों को यह समझ लेना चाहिए तन से अधिक मन पर कार तो ही ब्रह्मचरिका पाल लंबे समय तक चलेगा चलिए मेरे प्रिये बंदूं वीडियों को यहीं पर समाप्त करते हैं बहुत भुद्धन निवाद आप सभी का ओम परमात्मनी नमाई